सबी हिमाचल प्रदेश वास्यों को मेरा साधर नमस्का है मैं लक्षीमदत शर्मा बेस्टिक सिर्मार के एक छोटे से गाउं मंधारा से विलोग करता हूं मेरा डिश्टल मार्केटिंग का बिजनेस है इंडिया में और पूरे संसार में बहुत सारे कंट्रीज में और मैं एक स्टार्ट अप इंवेस्टर हूं आज हम सबको पता है कि हम पूरा संसार एक बहुत बड़ी विपदा ये जो कोरोना एक वाइरस फैला है चाइना से पुह प्रदेश से और धिरे-धिरे ये फ्रांस, स्पेइन, पूरे यॉरोप में, अमेरिका में पूरे शाइद कुछ आर्टस कंट्रीज को छोड़के सब कंट्रीज में फैल चुका है ये एक इतना खतरनाक वाइरस है कि जिसका भी तक कोई ना वैक्सीन है ना मेडिसीन है और ये हमारे पूरे जो लंग्स है हमारा जो रेस्परेटरी सिस्टम है उसको अटैक करता है और नीमोनिया की तरह से सिम्टम्स होते हैं उसको खासी या उखार या गले में ख्रास्टाइप होती है और फिरो जब लंग्स में जाता है तो उसके बाद में बहुत ब्रीधिंगी प्रॉब्लम होती है और अगर किसी भी पेशेंट को असानी से आईस्यू या वेंटिलेटर ना मिले और तब तक अगर हमारा इमीन सिस्टम काम ना कर है तो यह अल्टिमेटली आगनी की डेथ हो जाती है जो कि 50 एर्स प्लस 60 एर्स प्लोगों में ज्यादा प्रॉब्लम है अभी हमारे भारत में इतने ज्यादा केसिज नहीं है जितना की बाकी बड़े-बड़े देशों में हुए हैं बट हम सबको पता है कि हम 130 135 क्रोड अगर यह आजाता है तो बहुत एक अंकंट्रोलेबल स्टेट हो जाएगे जिस तरह से बाहर के अमेरिका में यूके में यूरोप में चाइना में एक गवर्मेंट के कंट्रोल करने के सिस्टम्स थे यह वहां की जो एक मैडिकल फैसलेटीज है उस तरह से इंडिया में कि उसको कंट्रोल करना है कि इतना मुष्टिले इतने सारे लोग हैं तो एक बहुत ही हाई लवल की संक्रमन फैल सकता है जैसा कि हम सब को पता है अब हिमाचल में भी हमारे कुछ केसी जा गये हैं और अगर यह गाओं गाओं में चला जाता है जहां पर हमारे पास में मैडि सब्सक्रमन को रोकने के कुछ चोटे-चोटे उपाए हैं अगर हम उनको हर रोज की क्रिया में ध्यान रखेंगे तो हम इसको फैलने से बचा सकते हैं सबसे पहले इसको बचाने का है कि हम घर में रहें और एक दूसरे से उतने ज्यादा ना मिलें हैं क्योंकि जितने ज्यादा मिलेंगे उतना यह ज्यादा फैलता है हमें बार बार हाथ मूह में और नातलम में कहीं भी लगाने की आदत होती और सबसे ज्यादा यह इसी चीज से फैलता है दूसरा जब भी कोई खांसता है या जब किसी इसके कोई symptoms होते हैं तो उससे तो छींख पानने से इसके जो बहुत छोटे-छोटे करन होते हैं वो हावर में जाके और एक मिटर, दो मिटर तक किसी को भी लग सकते हैं तो अगर हम सोशल डिस्टैंसिंग एक दूसरे से मिलना कम करेंगे तो इसको रोकने के बहुत ज़्यादा चांसी जो जाते हैं कि वहीं पर यहम उसको रोक सकते हैं उसके बाद में हम जब भी कहीं जाते हैं वापस आते हैं तो हमें जो हाथ है वो हाथ को खुब 25-25 सेकिंड तक साबुन में धोना चाहिए और आप खहीं ऐसे काम के लिए जहां आपको लगता है कि आपको बहुत जरूरी जाना है आप साबान लेने के लिए जाते हैं तो आप इस तरह के गलप्च ciao सकते हैं और जब आप घरा है तो आप पहुत ध्यान से इनको निकालके फीर इनको 200 सकते हैं तो अब हैप अपने ह नंक्रमित भ्यक्ति है अगर वो चिंख मारता है या शांस लेता है जोड़ से तो उसके जो आशर होंगे वो आपके उसमें नहीं जाएंगे यह बहुत बड़ी विपता है पूरे संसाब के उपर में बहुत बड़ी विमारी है अगर हम ने ध्यान नहीं दिया और अगर यह ऐ अगर आप पूरे वर्ड की एकाउनमिक्स तेखें और कैसे सारे बिजनेसे बंद हो गए तो इस विपताश से बचने के लिए अगर हम यह चोटी चोटी बातों को ध्यान रखेंगे हमारे मानने परधानमंत्री जी मोधी जी इन सब बातों को बोलते हैं कि हमें सोशल डिस् कि मानने मुख्य मंत्री जी ठापुर जी है वो बार बार पुरा जो इनका डिपार्टमेंट है यह सब को और आप अगर हम इन सब चीलों को ध्यान रखेंगे तो हम अपने प्रधेश इसको डिक्याब ज़से करता हoon अग जिस से जितनी भी त करो सकता है वो हिमाचल प्रदेश का HP COVID-19 Solidatory Response Fund है उसके लिए खुब दिल खोल कर दाम दें जिससे कि हमारे इतने भी ग्रीब भाई बंदू है हमारे प्रदेश में जिनको जूर्थ है जिनको उतनी medical facilities नहीं मिल सकती या जो जिनको भी इस चीज की जूर्थ है तो हम उनको हेल्प कर सकते ह इसी सी छोटी सी उसके लिए मैंने अपनी तरफ से और हमारी कंपनी की तरफ से एक स्रिमोरी ग्रूप की तरफ से आधे महिने की सेलरी फंड के लिए दी है और एक मैंने और मेरे बच्चों ने रुशील शर्मा और अलन्य शर्मा ने एक लाग रुपे और मैंने अपनी हम सभी से बुजारिश करता हूं कि मेरे यह से और भी कितने सारे कॉर्पेट वर्ड में पूरे बाहर है किसी और दूसरे देश में पूरे जेश में अलग-अलग है वह सब मिल एक जूठ हो और हमारे हमाचल प्रदेश के फण्ड में Solidarity Response Fund में दान करें, ताकि हम इस बिमारी को फैलने से बचाएं और हम सब का भला करें, धन्यवाद.